हेलो दोस्तों, तो आज लेकर आया हूँ एक नया वीडियो pie chart के बारे में। तो आज मैं सिखाऊंगा pie chart. अगर आप ये वीडियो अंत तक देखेंगे तो pie chart का फुल कंसेप्ट सीख जाएंगे। तो आइए चलते हैं, pie chart कैसे ड्रॉ करेंगे, pie chart का क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। बिजनेस स्टेटिक्स का आप एमबीए पढ़ रहे हो, बीबीएस, बीबीएस, आप एनसीईआरटी से हो, जीएटीई से हो और कहीं से भी हो, किसी भी बोर्ड से हो, नेपाल, इंडिया, भारत और पाकिस्तान, ओमान, जहाँ से हो, अमेरिका से भी हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका आता है। तो आइए जानते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, express the following data using pie chart. Item given है, expenditure as percent of total given है, फूड का फिफ्टी गिवन है, क्लॉथिंग का पंद्रह परसेंट गिवन है, हाउसिंग का दस परसेंट गिवन है, फ्यूल का फाइव परसेंट, एजुकेशन का टेन परसेंट, इंटरटेनमेंट का फाइव परसेंट, मिसचेलेनियस का फाइव परसेंट, इस तरह से गिवन है। आपको क्वेश्चन इस तरह से होगा, ठीक है। कभी कभी ये क्वेश्चन आपको कॉलम में दिया हुआ है, कभी कभी रो में दे देता है, ठीक है। तो आप लोग डरिएगा नहीं, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उस तरह से आपको सॉल्यूशन करना पड़ता है। सॉल्यूशन के लिए एक टेबल बनाना होता है, तो टेबल के लिए ये बना लीजिएगा और तीन कॉलम बनाइएगा। उसमें एक यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आइटम, तो यहाँ पे आइटम लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद expenditure as percent of total लिखा हुआ है, तो मैं वही लिख दूंगा, परसेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, ठीक है, परसेंट ऑफ एक्सपेंडिचर लिख दिया मैंने। और एक लास्ट में जो है उसमें लिखना होता है वैल्यू इन एंगल, ठीक है, value in angle, A N G L E. इसका जो फॉर्मूला होता है वैल्यू इन एंगल का, उसका फॉर्मूला होता है तीन सौ साठ degree, तीन सौ साठ degree upon upon total percent into percent of expenditure होता है, ठीक है, परसेंट ऑफ एक्सपेंडिचर होता है इसका फॉर्मूला। तो आपको ये बता दूं, ये तीन सौ साठ डिग्री हमेशा होता है। और टोटल परसेंट का मतलब क्या होता है, अगर क्वेश्चन में यहाँ पे ये टोटल जो है इसको जोड़ लेंगे तो कितना होता है, अगर जोड़ेंगे तो वो हम बताएंगे। तो आइए कैलकुलेट करके देख लेते हैं। यहाँ पे कैलकुलेटर है, तो यहाँ पे फिफ्टी है, तो फिफ्टी प्लस पंद्रह plus ten plus five plus ten plus five plus five, ये करेंगे तो हमारा आ जाता है हंड्रेड। ये टोटल कितना है हमारा, टोटल परसेंट कितना है, टोटल परसेंट जो है हमारा हंड्रेड परसेंट है। आपको हंड्रेड परसेंट ही देगा, ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे fifty five percent, ninety five percent, आपको एटी फाइव परसेंट भी दे सकता है, यहाँ पे टू हंड्रेड भी दे सकता है, थ्री हंड्रेड परसेंट भी दे सकता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो आइटम जो है वो आइटम में हम लोग आइटम लिख लेंगे, food, clothing, housing, fuel, education, entertainment, miscellaneous, उसको हम हम आइटम में लिख लेते हैं। पहले फूड था तो उसी तरह से फूड लिख लेंगे, उसके बाद क्लोथिंग था, क्लोथिंग लिख लेंगे, उस तरह से हाउसिंग है, हाउसिंग लिख लेंगे, ठीक है। हाउसिंग के बाद फ्यूल है, सो यहाँ पे फ्यूल लिख लेंगे। उसके बाद एजुकेशन है, एजुकेशन लिख लेंगे यहाँ पे, ठीक है। एजुकेशन के बाद इंटरटेनमेंट है, इंटरटेनमेंट लिख लेंगे। उसके बाद मिससेलेनियस है, उसको भी हम लोग लिख लेंगे। यहाँ पे जो क्वेश्चन था आइटम में जो था, यहाँ पे देख सकते हैं आइटम में food, clothing, housing, fuel, education, entertainment, miscellaneous, उसको मैंने आइटम में इस तरह से लिख दिया, ठीक है। और इसके सामने जो है पचास, पन, fifty, fifteen, ten, five, ten, five, five, उसी तरह से हम लोग अरेंज कर देंगे। इधर परसेंट ऑफ एक्सपेंडिचर में क्या था हमारा, fifteen, fifty, fifteen, ten, five, ten, five, five. अर्थात हम क्वेश्चन का जो होता है, ये क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन को इस तरह से सार देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वैल्यू इन एंगल, ये समझना होता है। ये पचास है तो हमारा फॉर्मूला क्या है, तीन सौ साठ डिग्री बाई, हाँ टोटल परसेंट कितना है हमारा, टोटल परसेंट यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है, तो वही हंड्रेड लिख लेंगे। यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंट आता हमारा, या फिफ्टी फाइव आता या टू हंड्रेड आता, इसको जोड़ के यहाँ पे टू हंड्रेड आता तो हम लोग यहाँ डिवाइडेड तीन सौ साठी डिवाइडेड टू हंड्रेड लिखते, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी फाइव आता तो यहाँ पे फिफ्टी फाइव लिखते, इंटू परसेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है फार्मूला, परसेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का मतलब पचास है यहाँ पे, तो वो पचास कर देंगे तो हमारा कितना आएगा, यहाँ पे कैलकुलेटर करेंगे तो देख सकते हैं three sixty by hundred into fifty, जो हमारा वैल्यू आएगा वन एटी डिग्री आएगा, ठीक है। उसी तरह से इसके लिए निकालेंगे, फिफ्टीन के लिए निकालेंगे तो क्या हो जाएगा formula, three sixty degree divided hundred, ये हंड्रेड क्यों हुआ, ये हंड्रेड है इसलिए हम लोग हंड्रेड लिखते हैं, इंटू ये फिफ्टी कर देंगे तो इसका जो कैलकुलेटर करेंगे तो हमारा आ जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे तीन सौ साठी डिवाइडेड हंड्रेड इंटू कितना है हमारा फिफ्टीन, ठीक है, डिग्री में ये फिफ्टी फोर डिग्री आ जाएगा एंगल, इसका फिफ्टी फोर डिग्री आ गया। उसी तरह से हाउसिंग के लिए निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, तीन सौ साठी डिग्री डिवाइडेड हंड्रेड, याद रखिएगा ये हंड्रेड हम लोग हमेशा नहीं रखना है, तीन सौ साठ डिग्री हमेशा रखना है, हंड्रेड हमेशा नहीं रखना है। ये जितना वैल्यू आएगा इसको जोड़ के, सारे को जोड़ के जितना आएगा वही हमको इधर रखना है, ठीक है। इंटू ये दस है, ये जो दस है ये पचास था तो यहाँ पे इंटू पचास किया, यहाँ पे पंद्रह था तो इंटू पंद्रह किया, यहाँ पे दस है तो हम लोग इंटू टेन करेंगे यहाँ पे, ठीक है, और निकाल लेंगे। फिर से फाइव के लिए निकालेंगे तो तीन सौ साठ डिग्री बाई हंड्रेड इंटू फाइव, उसी तरह दस के लिए निकालेंगे तीन सौ साठ डिग्री डिवाइडेड हंड्रेड इंटू टेन, उसी तरह से फाइव के लिए निकालेंगे तीन सौ साठ डिग्री बाई हंड्रेड इंटू फाइव, इसके लिए निकालेंगे थ्री सिक्सटी डिग्री This three sixty degree divided hundred into five, इस तरह से निकाल लेंगे। फाइव है तो यहाँ पे भी फाइव, यहाँ पे टेन है तो टेन, टेन है तो टेन, फाइव है तो फाइव, फाइव है तो फाइव। आपको कैलकुलेशन करना नहीं पड़ता है, आप कैलकुलेटर में करके डायरेक्ट भी कर सकते हैं। सो, इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, आप लोग निकाल के देख लीजिएगा। यहाँ से हमारा थर्टी सिक्स डिग्री आ जाएगा। इसको कैलकुलेट हम कर लेंगे तो हमारा आ जाएगा एटीन डिग्री, ठीक है, एटीन डिग्री आ जाएगा हमारा। एटीन है, हंड्रेड एटी नहीं है, अठारह है, एटीन। फिर इसको करेंगे तो हमारा आ जाएगा यहाँ से, ये थ्री सिक्सटी डिग्री नहीं है, तीन छत्तीस डिग्री है, सॉरी इस थर्टी सिक्स डिग्री है। आप लोग यहाँ से कैलकुलेटर करके भी देख सकते हैं। इसके लिए देखते हैं, ये टेन टेन जा hundred, zero zero thirty six degree, five twenty जा हंड्रेड, और इसको काटेंगे तो अठारह से कट जाएगा। इसको फिर से काटेंगे तो थर्टी सिक्स डिग्री हो जाएगा। फिर इसको काटेंगे तो एटीन डिग्री आएगा। इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, एटीन डिग्री आएगा। ये कैलकुलेटर आप लोग यूज़ करके देख लीजिएगा, ठीक है। इतना करने के बाद क्या आ गया, यहाँ पे एक सौ अस्सी डिग्री आया फूड का वन एटी डिग्री, क्लॉथिंग का फिफ्टी फोर डिग्री, हाउसिंग का थर्टी सिक्स डिग्री, फ्यूल का एटीन डिग्री, एजुकेशन का थर्टी सिक्स डिग्री, इंटरटेनमेंट का एटीन डिग्री, मिससेलिनियस का एटीन डिग्री। इसको दिखाना होता है pie chart में। तो आइए pie chart Draw करते हैं। तो pie chart के लिए हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, एक सर्कल बनाएंगे आसान सा। तो चलिए हम लोग एक सर्कल सर्कल बना लेते हैं इस तरह से, ठीक है। आपको मैं सर्कल बना के दिखा देता हूँ। तो यहाँ से एक सर्कल हम लोग ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से आप लोग मज़े से कंपास यूज करके सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। सर्कल ड्रॉ करने के बाद स्केल लेकर आप लोग एक लाइन सीधा तान देंगे। तो लाइन किस तरह से तानेंगे देख लीजिए। यहाँ पे जो लाइन है इसको इसको लेकर हम लोग एक लाइन सीधा तान देंगे, ठीक है, इस तरह से तान देंगे। इसको एज्यूम कर लेंगे जीरो डिग्री पे, ठीक है, जीरो डिग्री पे। तो जीरो डिग्री हो गया। सबसे गलत इंसान यहीं पे करता है, तो आपको बता दूं, इतना करने के बाद फर्स्ट में हमारा फूड कितना था, वन एटी डिग्री था। फूड हमारा कितना था, वन एटी डिग्री था। तो यहाँ से हम लोग सेट करेंगे आपका, अब यहाँ से सेट करेंगे, ठीक है, यहाँ से सेट करेंगे। तो यहाँ से सेट करने के बाद हमारा वन एटी डिग्री जो है यहाँ पे पड़ता है कि नहीं, यहाँ से देखेंगे, अगर यहाँ से आप यहीं से देखेंगे, जीरो से स्टार्ट करेंगे तो देख लीजिए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो वन एटी डिग्री हमारा कहाँ पड़ता है, यहाँ पे पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जीरो अपर लेते हैं, ये zero ten twenty thirty forty fifty sixteen upper लेंगे जब भी तो हंड्रेड एटी डिग्री यहाँ पे पड़ता है। तो ये हमारा हो गया फूड, ठीक है, ये हमारा हो गया फूड। जो कितना है हमारा क्वेश्चन आंसर में कितना निकला हुआ है फूड, ये फूड है वन एटी डिग्री निकला हुआ है, वन एटी डिग्री हमारा फूड हो चुका है। फूड निकालने के बाद हमारा क्या है, यहाँ पे क्लॉथिंग का फिफ्टी फोर परसेंट है। अब यहाँ पे हम लोग सेट करेंगे इसको फिफ्टी फोर परसेंट के लिए, ठीक है। तो फिफ्टी फोर परसेंट के लिए हमको करना है यहाँ से, ये हमारा पॉइंट था, याद रखिए। सो यहाँ से हम लोग को फिफ्टी फोर परसेंट करना है, तो यहाँ पे सेट करेंगे इस तरह से, ठीक है। इस तरह से सेट करने के बाद हमारा यहाँ पे टेन देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग, यहाँ पे टेन है, अपर लेना है, मैंने बोला था अपर लेना है, नीचे का डिग्री मत लीजिएगा। टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी और यहाँ पे आ गया आपका फिफ्टी फोर, ठीक है। सो फिफ्टी फोर आ गया, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, फिफ्टी फोर ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो पेंसिल है, यहाँ पे जो सेंटर है, सेंटर से हम लोग का यहाँ पे ये हो गया फिफ्टी फोर परसेंट। याद रखिएगा सेंटर से हम लोग लेते हैं सब वैल्यू, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगा, सेंटर से लीजिएगा। तो ये हमारा क्या हो गया फिफ्टी फोर, यहाँ पे क्या है क्लोथिंग फिफ्टी फोर है, ये हमारा क्लोथिंग हो गया फिफ्टी फोर परसेंट। क्लोथिंग के बाद क्या है, हाउसिंग का कितना है थर्टी सिक्स डिग्री। तो अब क्या करेंगे, फिर से सेट करेंगे यहीं पे। अब इस तरह से सेट करेंगे, ये जो है ना स्केल, ये कंपास है, कंपास को इस तरह से सेट नहीं करना है, इस तरह से करेंगे तो आंसर ही हमारा नहीं निकलेगा। इसको इस तरह से रखना होता है, ठीक है। अब हमारा इसमें है, यहाँ पे रखेंगे और यहाँ को जीरो सेट करेंगे, हमारा जीरो हो गया। और थर्टी सिक्स लेना है तो टेन अपर का लेंगे, zero ten twenty thirty thirty five एक थर्टी सिक्स यहाँ पे पड़ेगा। सो थर्टी सिक्स के लिए क्या करेंगे, स्केल से इसको इसको और इसको मैच करेंगे, ठीक है। और यहाँ से हम लोग एक लाइन सीधा ड्रॉ कर देंगे, यहीं पे पास हो जाएगा। ज्वाइन करेंगे तो थर्टी सिक्स डिग्री, ये हमारा हो गया थर्टी सिक्स डिग्री हाउसिंग का। तो यहाँ पे लिख देंगे हाउसिंग थर्टी सिक्स डिग्री।
उसके बाद हमारा क्या है, हाउसिंग के बाद क्या है, फ्यूल है 18 डिग्री में, फ्यूल है 18 डिग्री। तो अब फ्यूल का बनाना होगा, तो आपको फिर से क्या करना होता है, आप सेट करिएगा तो इस तरह से पहले स्केल में रख, इस इस तरह से रख ले, ठीक है। उसके बाद इस तरह से घुमा सकते हैं, सिर्फ इस तरह से घुमा के इस पर सेट कर दे, इसकी ये लाइन और ये लाइन पे सेट कर दे। 18 डिग्री है, अपर पार्ट देखना ये जीरो टेन ट्वेंटी नाइनटीन एटीन ये है हमारा। 18 में इसमें डॉट करेंगे और इसको हम लोग इसको और इसको पॉइंट को जोड़ना होता है, सर्कल से ज़्यादा बाहर नहीं जाए इसलिए हम यहाँ पर जोड़ देंगे इस तरह से। तो ये हो गया हमारा फूड क्लोथिंग हाउसिंग फ्यूल हो गया, फ्यूल हो गया हमारा 18 डिग्री, इस तरह से हम लोग लिख देंगे। फ्यूल के बाद एजुकेशन है, एजुकेशन 36 डिग्री है। तो मैंने क्या कहा था आपको सेट करने के लिए, याद रखें ये जो कंपास है पहले इस तरह से सेट कर ले, ठीक है, इस तरह से और इस तरह से पहले सेट कर ले सिंपली, ठीक है। और इसको इस तरह से घुमा सकते हैं मज़े से, इस तरह से घुमा के और यहाँ पे सेट कर दे। अब ये लाइन और ये लाइन के बीच में जीरो सेट करना होता है, ठीक है। जीरो अब सेट करेंगे तो हमारा कितना है, 18 डिग्री है। यहाँ पे एजुकेशन जो है कितना है हमारा 36 डिग्री एजुकेशन के लिए। ये हमारा फूड था, ये हमारा क्लोथिंग था, हाउसिंग है, फ्यूल है, ये हमारा एजुकेशन है 36 डिग्री। तो यहाँ पे 36 डिग्री, यहाँ पे 10 20 30 35 36 यहाँ पे आएगा। तो यहाँ से हम लोग 36 डिग्री इसको इसको जोड़ देंगे तो हमारा ये हो जाएगा 36 डिग्री। सो ये हमारा क्या हो गया, एजुकेशन का हो गया, एजुकेशन हमारा 36 डिग्री हो गया। सो अब बच गया हमारा इंटरटेनमेंट मिसलेनियस। इंटरटेनमेंट का 18 डिग्री, मिसलेनियस का 80 डिग्री। इंटरटेनमेंट का 18 डिग्री है, मिसलेनियस का 18 डिग्री है, वही बनाऊंगा। तो यहाँ पे फिर से करना होता है हमको, फिर से सेट करेंगे इस तरह से, इसको लाइन को, इसको लाइन को, तो ये हमारा 18 डिग्री हो जाएगा, 15 16 17 18 यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग इसको यहाँ से जोड़ देंगे, ठीक है। ये हमारा 18 डिग्री हो गया। ये हमारा क्या हो गया, एजुकेशन हो गया। एजुकेशन तो हो चुका है, इंटरटेनमेंट बाकी है, मिसलेनियस बाकी है, तो इंटरटेनमेंट हो गया। ये यहाँ पे लिख दे इंटरटेनमेंट हमारा 18 डिग्री है। अब बाकी 18 डिग्री ही होगा, ये बाकी जो है मिसलेनियस 18 डिग्री ही होगा, वही लिख देंगे यहाँ पे। ये जो मिसलेनियस है ये 18 डिग्री ही है, ठीक है। ये नाप, ये नापेंगे भी तो 18 डिग्री ही आएगा, यहाँ 18 डिग्री है, 18 डिग्री ही आएगा। नहीं नापेंगे फिर भी 18 डिग्री आएगा, फिर भी नाप के देख लेते हैं है कि नहीं। तो यहाँ पे सेट करते हैं हम लोग और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमारा है इस तरह से हम लोग देख सकते हैं, ये हमारा जो 18 डिग्री है थोड़ा ऊपर नीचे होता है और थोड़ा से कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा यहाँ पे इस तरह से लाइन को इसको टच करेंगे तो ये हमारा ये जो लाइन है ये हमारा यहाँ पे आता है, 18 डिग्री हो जाएगा। तो बाकी जो होता है 18 डिग्री होता है, ठीक है। इस तरह से आप लोग बना सकिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को। समझ गए होंगे तो इसे फिगर को क्या लिख दें यहाँ पे, फिगर, ठीक है। ये pie diagram है, इसको pie chart भी बोलते हैं, पाई, और इसको pie chart वन बोले जाए या pie diagram बोला जाए। इस तरह से लिख के हम लोग इतना करेंगे तो हमारा फुल मार्क्स आ जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना। यहाँ पे थोड़ा लाइन इधर उधर थोड़ा थोड़ा ये थोड़ा थोड़ा वो नहीं है, 70 डिग्री होता है, 70 डिग्री दिख रहा होगा पर ये एग्जैक्टली 18 डिग्री है। तो इतना आपको गलती नहीं करेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए चैनल को। चलता हूँ।